Sports Now पे बहुत बहुत स्वागत है आपका। ईशान किशन, जी हां, ईशान किशन जो काफी लंबे समय से आप बोल सकते हैं कि Indian Cricket से बाहर चल रहे हैं, उनका एक Instagram पोस्ट आता है और उस पोस्ट का जो कैप्शन होता है उसमें लिखा होता है lost in the right direction. इसका मतलब क्या है, कहना क्या चाहते हैं आखिर ईशान किशन? जी हां, आपको बता दें साउथ अफ्रीका सीरीज से उनका पत्ता साफ हो चुका था, सिर्फ इसलिए क्योंकि उन्होंने एक तरीके से मेंटल फटीग की बात करते हुए cricket से ब्रेक मांगा था Rahul Dravid साहब से। लेकिन उसके बाद से आप देखिए टेस्ट सीरीज वो मिस करते हैं, ठीक है, अफगानिस्तान वाली सीरीज वो मिस करते हैं, इंग्लैंड सीरीज में उनका नाम नहीं आता। तो कहीं ना कहीं ईशान किशन का बीसीसीआई से, Rahul Dravid से, Rohit Sharma से पंगा लग रहा है, क्योंकि उनके जो कैप्शन है काफी दिलचस्प हैं, काफी कुछ कहना चाहते हैं, वो आप इस पोस्ट में भी देख सकते हैं। अगर आपको शुरुआत से तस्वीरें मैं बताऊं तो ये था कि शुरुआत से आप देखिए कि ईशान किशन लगातार Team India के साथ बने हुए थे, लगातार खेल भी रहे थे, लेकिन कंसिस्टेंसी के लिहाज से आप बोले कि उनको मौके उस तरीके से नहीं दिए जा रहे थे। कोई एब्सेंट होता था तो ईशान किशन को डाल दिया जाता था। तो ये सारी चीजें ईशान किशन के साथ पिछले एक साल में हुई। लेकिन जब मौका आया कि उनको लगातार मौके मिलने चाहिए थे, तब भी ऐसा नहीं हुआ। जब उनकी अच्छी पारी आ गई एशिया कप में अगेंस्ट पाकिस्तान, उन्होंने धमाकेदार पारी खेल के इंडियन टीम को बचाया था और उसके बाद से ऐसा लग रहा था कि ईशान किशन की जगह पक्की हो जाएगी, लेकिन वहां पे भी मुकाबले उनको ज्यादा नहीं मिले। लेकिन साउथ अफ्रीका सीरीज में ऐसा क्या हुआ जिसकी वजह से आप बोल सकते हैं कि क्या अब दोबारा से ईशान किशन Team India में वापसी कर पाएंगे? ये देख के बहुत ज्यादा मुश्किल लग रहा है, क्योंकि साउथ अफ्रीका वाली सीरीज में उनको टी ट्वेंटी मुकाबलों में मौका मिला और शुरुआत के मुकाबलों में मौका मिला, लेकिन उसके बाद से वो ड्रॉप हो गए या कह लीजिए उन्होंने ब्रेक मांग लिया। टेस्ट स्क्वाड में उनका नाम था, ठीक है, लेकिन केएल राहुल को वहां पे तरजीह दी गई और रिपोर्ट्स ये कहते हैं कि ईशान किशन को इस बात का बुरा लग गया कि एज अ विकेट कीपर बल्लेबाज उनको मौका क्यों नहीं, केएल राहुल से आप विकेट कीपिंग करा रहे हैं, एज अ विकेट कीपर बल्लेबाज आप उनको खिला रहे हो, तो उन्होंने बोला कि मेरे को आप रिलीज कर दो। अब ठीक है, उनको रिलीज कर दिया गया और उनको रिलीज करते वक्त उनकी जो काफी सारी जिसे बोले कि तस्वीरें आई सोशल मीडिया पे, उन्होंने दुबई में पार्टी करते वक्त उन्होंने अपनी तस्वीरें डाली, अपने भाई का उनका शायद से बर्थडे था, वहां पे उन्होंने तस्वीरें डाली। मेंटल फटीग का हवाला देते हुए उन्होंने आपके जो cricket से ब्रेक लिया और उसके बाद आप देखिए कि उनका एक वीडियो भी आया था जिसमें वो योगा करते हुए नजर आ रहे थे। तो ये सारी चीजें रिलेट करती हैं कि ईशान किशन Indian Cricket से दूरी बना रहे थे या Indian Cricket Ishan Kishan से दूरी बना रहा था। अब दिक्कत ये हुई कि अफगानिस्तान सीरीज में भी उनका नाम नहीं आया, ठीक है, कोई बात नहीं। अब जब Rahul Dravid से पूछा गया तो उन्होंने बोला कि वो इस सीरीज के लिए अवेलेबल अनअवेलेबल थे, उन्होंने अपनी उपलब्धता जाहिर नहीं की थी, यानी कि उन्होंने उनकी तरफ से खुद ये मना हो गया था कि भाई मैं इस सीरीज के लिए अवेलेबल नहीं हूं, एक तरीके से ये आप बोल सकते हैं। लेकिन रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि भाई जो Rahul Dravid साहब हैं उनको ये बुरा लग गया कि ईशान किशन ने ऐसे कैसे ब्रेक मांग लिया, ऐसे कैसे उन्होंने आ, मतलब छुट्टी मांग ली। और दूसरी चीज ये भी है कि ईशान किशन को मैनेजमेंट की तरफ से ये मैसेज दिया गया था कि आप अपनी झारखंड की टीम से या आप कह लीजिए डोमेस्टिक cricket आप खेलिए, उसके बाद आपकी टीम में वापसी होगी। ये श्रेयस अय्यर को भी आ, बोला गया था, तो श्रेयस अय्यर ने शुरुआत में मना किया, लेकिन बाद में वो मुंबई से महाराष्ट्र से मुकाबला खेलते हैं और उसके बाद Team India में उनकी वापसी हो जाती है। इंग्लैंड सीरीज, जब इंग्लैंड सीरीज के लिए शुरुआत के दो मैचेस के लिए स्क्वाड का ऐलान हुआ, तब भी ईशान किशन का नाम वहां पे मौजूद नहीं था। तब भी लोगों को हैरानी हुई कि आखिर ये चल क्या रहा है, क्या ईशान किशन को स्कीम ऑफ थिंग्स से बाहर कर दिया गया है, क्या Team India में दोबारा से वापसी कर पाएंगे। और कल उनका जो पोस्ट आता है वो ये बताता है lost in the right direction, कि भाई वो सही रास्ते पर खो चुके हैं। एक गाड़ी में उन्होंने फोटो खींची और ये कैप्शन दिया। अब ये कहना क्या चाहते हैं, क्या ये सीधा सीधा Rohit Sharma को, Rahul Dravid को या बीसीसीआई को चुनौती दे रहे हैं कि भाई मेरे साथ ऐसा हो रहा है, एक तरीके से दुनिया को बता रहे हैं कि भाई मेरे साथ सही नहीं हो रहा है या गलत हो रहा है, जो भी आप इस पोस्ट से मतलब निकाल सके। तो ये सारी चीजें थी। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें जरूर बताइए, और Sports Now को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। फिलहाल चलते हैं, जय हिंद, जय भारत।